नमस्कार, NewsClick में आपका स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे Lockdown के बाद जो हुआ है उसको हम किस नज़र से देखें। तो पहली बात तो साफ है कि Lockdown का एक अंश फेल कर चुका है, क्योंकि बड़े पैमाने पे शहर से लोग छोड़ शहर छोड़ के गांव की तरफ चलने लगे हैं। और ये जो माइग्रेशन है, इससे जो हमारी मकसद था कि लोगों को फिज़िकल डिस्टेंस का दूरी रखना, वो संभव नहीं हो रहा है, क्योंकि बड़े पैमाने पर अगर लोग मिलते हैं तो फिज़िकल डिस्टेंस की जगह पर फिज़िकल नज़दीकी ज़्यादा नज़र आ रहा है। तो ये हज़ारों के संख्या में जो लोग शहर छोड़ के गांव की तरफ जा रहे हैं, इसका मतलब है कि एक Lockdown का एक अंश आपका विफल रहा, नाकाम रहा। तो क्या इसके बाद Lockdown सुधर सकता है? ये निर्भर करेगा इस पर सरकार क्या कदम उठाएगी। सरकार इस वक्त अगर लोगों के घर पे जहाँ पर खाना नहीं है, ईंधन नहीं है, अगर ये नहीं पहुंचा सकती तो लोग Lockdown को मानेंगे नहीं और इससे एक लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन पैदा हो जाएगा और कोई फ़ायदा नहीं होगा। इस एक सरकार की ये जो रवैया कि हम आपको खाना, ईंधन, दूसरे सामग्री पहुंचाने की पहुंचाने की जिम्मेदारी नहीं लेंगे, पर आप Lockdown मानिए क्योंकि ये देश के लिए अच्छा होगा, तो ये कोई भी कोई भी फैमिली बच्चों को भूखा रख के देश के भले के लिए कुर्बानी नहीं कर सकता है। ये अगर समझ हमारी सरकार की नहीं है तो मुझे नहीं लगता ये Lockdown कामयाबी की तरफ बढ़ रहा है। तो क्या इसके ऊपर सरकार कुछ अपना सोच विचार बदल रही है? समझ तो हमें नहीं मिल रहा है इससे, क्योंकि प्रधानमंत्री ने चर्चा की थी इसके बारे में, लोगों से माफ़ी मांगा, पर ये वाक्य नहीं कहे कि हम आपके वहाँ पर खाना पहुँचाना, आपको अस्पताल ले जाना, दवाई पहुँचाने की काम सरकार की अब जिम्मेदारी होगी, ये शब्द नहीं कहा। न कि ये चीज़ें स्टेट्स गवर्नमेंट को पहले, स्टेट गवर्नमेंट्स को पहले उन्होंने तैयार किया था कि इस क्राइसिस जब होगा Lockdown का, उससे कैसे सरकारें, केंद्र सरकार और राज्य सरकार मिल के इसका मुकाबला कर सकता है, उसके बारे में कोई उन्होंने कोई बातचीत नहीं की थी और ये एकाएक एक Lockdown घोषित कर दिया गया था। तो सरकार का तो तुरंत ये काम है, ख़ास तौर से केंद्र सरकार की एफसीआई गोडाउन को खोले, वहाँ से जो आपने अनाज है उसको फेयर प्राइस शॉप्स पे स्टेट गवर्नमेंट के ज़रिए पहुँचाएं और वहाँ से स्टेट गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है लोगों के घर तक ये कैसे पहुँचेगा और कैसे जहाँ पर बच्चे हैं वहाँ पर जो मिड डे मील्स मिलता था उनको स्कूल्स की तरफ से जो खाना मिलता था वो कैसे बरकरार रखा जाए, ये सब काम इस वक्त सरकार की करने की जिम्मेदारी है।
और जो बीमार है उनको डॉक्टरी, उनकी दवाई और उनका अस्पताल अगर ज़रूरत पड़े ले जाने की भी जिम्मेदारी सरकार पे इस वक्त है। तो ये बुनियादी जिम्मेदारी अगर सरकार पालन नहीं करेगी तो उसके जगह पर कहेगी कि डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट और एसपीज की जिम्मेदारी है कि कोई माइग्रेशन ना हो और एक जगह से दूसरी जगह लोग ना जाए। तो ये डिज़ास्टर मैनेजमेंट एक्ट के तहत जो एक ड्रकोनियन का कानून है, इसके तहत जो कदम उठा रही है, जिसका मायने नहीं होगा या अगर लोगों के साथ उसके साथ साथ जो बुनियादी ज़रूरत ज़िंदगी के है उसको वो नहीं पूरा कर सकते। क्योंकि Lockdown क्या फिर कामयाबी की तरफ बढ़ेगा, ये अब निर्भर करेगा इस पर सरकार और क्या कदम उठाते हैं। तो हम एक दूसरी बात निगाह देखते हैं कोविड नाइन्टीन के ऊपर, उसकी फैलाव देश में किस तरह से हो रहा है। अब देख ही चुके हैं कि बहुत देश में बड़े तेज़ी से कोविड नाइन्टीन के फैलाव इस वक्त है। ये एक एक्सपोनेंशियल ग्रोथ होता है, मतलब कुछ दिनों में जो संख्या है वो डबल करने लगती है। और ये डबल करने की जो ये सब ये पद्धति है, इससे बड़े तेज़ी से, छोटे आंकड़े से शुरू हो सकता पर बड़े तेज़ी से बढ़ने लगता है। यही वजह से इटली, स्पेन, फ्रांस और अमेरिका सब बड़े तेज़ी से इस वक्त उनकी संख्या में बढ़ोतरी दिखने को मिल रहा है। तो हिंदुस्तान में इस वक्त एक हज़ार लोग सरकारी आंकड़े के मुताबिक इस वक्त कोविड नाइन्टीन की बीमारी में है और उसमें से और सत्ताईस लोग मर चुके हैं, गुजर चुके हैं। तो ये संख्या बहुत कम नहीं है, क्योंकि अगर ये डबल करने लगे एक हफ्ता दो हफ्ते में, तो आप सोच सकते हैं कि एक महीने के अंदर हमारे यहाँ भी एक बहुत बड़ा महामारी के रूप ये ले सकता है। तो क्या ये एक, एक हज़ार संख्या सही है या गलत है, ये भी विशेषज्ञ लोग इसके बारे में सवाल इसीलिए उठा रहे हैं कि अभी तक हमने सिर्फ पच्चीस हज़ार से छब्बीस हज़ार के बीच में हमने टेस्ट, टेस्ट किए हैं, और टेस्ट क्योंकि इतने कम लोगों की हुई है इसीलिए एक हज़ार फिगर जो है ये कितना सही है कितना गलत है किसी को नहीं मालूम। तो बड़े पैमाने पे टेस्टिंग करने के लिए डायरेक्टर जनरल डब्ल्यू एच ओ को बार बार कह लोग सजग किए हैं। उन्होंने बहुत बड़े बहुत बहुत बार चेतावनी दिए हैं कि अगर हम इसको नहीं जानते, सही आंकड़ों के नहीं जानते, टेस्टिंग नहीं करेंगे तो हम इस आँख को के खिलाफ लड़ रहे हैं अपने आंखों पे पट्टी बांध के। तो इस तरह से अगर हम इस लड़ाई को चलाएंगे तो कामयाब नहीं हो सकते। तो बड़े पैमाने पर टेस्टिंग अभी भी आई सी एम आर और मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ की जो भी कार्रवाई हुई है उसे बड़े पैमाने पर टेस्टिंग नज़र नहीं आ रहा है। ये आश्वासन दे रहे हैं कुछ दिनों में काफ़ी तेज़ी पकड़ेगी और काफ़ी टेस्ट किट्स वो बाहर से ला रहे हैं या देश में परमिशन दे रहे हैं मैन्युफैक्चर करने की, पर वो कामयाब होने में, बड़े संख्या में टेस्ट किट लागू करने में मुझे नहीं लगता कि अभी इस हफ्ता ये हो पाएगा। अभी भी इसका कम से कम दो तीन हफ्ते की आपकी टाइम चाहिए, जिसके पहले बड़े पैमाने पर टेस्टिंग नहीं हो सकती, नहीं हो पा रही, हो पाएगी। इसके साथ साथ बहुत सारे ऐसे लेबॉरेटरीज और रिसर्च इंस्टीट्यूशंस हैं जो कि आईसीएमआर के इस दायरे के इस वक्त बाहर है, उनको भी कैसे शामिल करें, तो ये सरकार के सामने चैलेंज है, आईसीएमआर के सामने चैलेंज है। जो विशेषज्ञ हैं वो उनकी बहुत सारे ऐसे बयानें आ रही है इस वक्त कि हमें शामिल नहीं कर पा रही है सरकार, हम तैयार हैं मदद करने के लिए, हम कर नहीं पा रहे हैं। और आईसीएमआर की जो गाइडलाइंस है वो भी बड़े स्ट्रिक्ट है इस वक्त, किसका टेस्ट होगा किसका टेस्ट नहीं होगा। तो जब तक ये चीज़ें पर नज़र नहीं डाली जाएगी और बड़े तेज़ी से हम टेस्टिंग की दायरा बढ़ा पाएंगे, तब तक हमें सचमुच कोविड नाइन्टीन सिर्फ चंद लोगों को ही है, कुछ जो कहते हैं अभी भी स्टेज टू में है, मतलब कम्युनिटी के अंदर, आम जनता के अंदर नहीं फैली है, या सचमुच ये आम जनता के अंदर फैल रही है, वो पता नहीं चल पाएगा। आज के लिए इतना ही, देखते रहिएगा NewsClick।